तो photo के background को remove परने के लिए आज हम बताने वाले हैं आपको दो icy website जिससे कि आप अपने photo को full HD quality में अच्छी तरीके से remove कर सकते हैं बैसे तो बहुत सारे application भी play store पर आपको मिल जाएंगे लेकिन उन application का इस्तमाल यदि आप उसमें perfect नहीं है तो अच्छे से photo को erase नहीं कर पाते हैं लेकिन इन website से आप photo को मात एक ही click में कुछी second हो में HD quality में remove करेंगे तो चलिए आज हम इनी दो website के बारे में बताएंगे कि किस तरीके से photo के background को erase करते हैं तो लेज चलते हैं हम आपको सीधे mobile screen पर तो सबसे पहले हम जाएंगे Google पर और Google पर जाकर टाइप कर देंगे remove VG टाइप करने के बाद में आपके सामने पेज खुल जाएगा इस उपर वाले पेज पर ही remove image background लिखा होगा यहाँ पर आप किलिक कर देंगे इस पर किलिक करने के बाद में आपको यह वेफस्टाइट पर ले जाकर पहुंचा देगा डिखा लिखा देख रहा है कुछ नहीं करना है को अपलोड इमेज पर किलिक कर देना है इस पर आपके मोगाईल में जो कुई जिसका भी रिमोड करना चाहते हैं फोटो आप चूज क है यदि हम HD quality में photo को download करेंगे तो एक दिन में एक ही photo को हम download कर सकते हैं बकाया यह पैड है लेकिन हम low quality में इसको download करने के लिए इस वाले option से download करेंगे तो यह low quality में download हो जाता है अब यह photo हमारे mobile के गैली में चला गया और यह जाकर हम इस photo की quality को चेक करेंगे देखते हैं यह photo किस quality में आपका सेव हुआ है और इसको हम जूम करके दिखाते हैं यह दिखिए इसकी quality बहुती बेकार सी quality हो गए यह low quality में download किया है यहां से हम unlimited download कर तो हो सकते हैं लेकिन यह बिल्कुल low quality का है अब हम बताते हैं आपको एक दूसरी website जिससे आप full HD quality में download कर सकते हैं इसका नाम है sticker mule remove by ground यहां पर आप टाइप कर देंगे sticker mule remove by ground और यहां पर ऐसी website यहां दिखेगी इसके आपको उपर वाली एक क्लिक कर देना है और यहां पर आपको यह देखिए sticker mule.com यहां पर website खुल गई यहां पर कुछ नहीं करना है आपको upload photo पे loading photo पे क्लिक कर देना है और आपको जो है mobile की गैली से कोई भी एक photo चूज कर लेना है कोई भी photo चूज करें इसका बैक्ग्राउंड रिमॉब करेंगे यह दिखी अप्लोडिंग फाइल चलने लेगी उसके बाद में बहुत यची तरीके से प्रोसेजिंग फाइल चलने लेगी इसके बाद में आपके फोटो का पर वाले option पर क्लिक करेंगे और आपका फोटो डाउनलोड हो जाएगा चलिए हम इसको अब हम गैलरी में जाकर चेक करेंगे कि इसकी क्वाल्टी कैसी है यह फोटो हमारा जो है बहुत ही अच्छी क्वाल्टी का है यह दिकी फूल एच्डी में हम डाउनलोड कर सकते हैं इस वाली website से और कहीं पर भी हम इसको यूज कर सकते हैं जैसे थमलेल बनाने के लिए यह किसी में भी हम इसको यूज कर सकते हैं जो कि PNG फाइल में हमारा डाउनलोड हुआ है तो दोस्तों कैसी लगी आपको जानकारी आसा करता हुए जानकारी आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी कमेंट करके जरू बताएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और यदि यहां पी चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरू कीजिएगा तो चलिए मुलाकात होगी अगली वीडियो में तब तक के लिए